नमस्कार भक्तो काबड यात्रा 2022 की यूपी से बहुती बड़ी ख़बर जेहां भक्तो ब्रेकिंग न्यूज इस तरह की काबड पर लगी रोग पूरी तरीके से बैन कर दिया है सरकार ने क्या है काबड यात्रा की गाइडलाइन्स चलिए जान लेते हैं तो वह कौन सी काबड यात्रा करने बाले और आप कहां के रहने बाले हैं तो कमेंट करके जरू बताए ताकि सबी सिर्धालू को इसकी जानकारी हो से गए तो चलिए अब आपको देते हैं पूरी जानकारी 14 जुलाई 2022 से सुरू हो रही काबड मेले को लेकर उत्तरा खंडा और उत्तर परदेश पुलिस और पिरसासनेक अधिकारी की डाम कोठी में बुद्दबार को बैठक होई इसमें काबड मेला साकुसल पिरसन कराने के लिए अधिकारी उन्हें अपने अपने सुझाओ दिये इसमें कहा गया कि दूसरे जिलों से हरदवार आने बाले सिब भक्तों की सूची बनाई जाएगी और सीमा बरती जिलों में साजा की जाएगी इसके अलावा साथ हिट से उची काबड पर रोक रहेगी और काबड ये अपनी आईडी साथ लेकर आएंगे ये नियम बनाए ग सिमा बरती जन्पदों के अधिकारियों के साथ चर्चा करती हैं कहा कि हरदवार की और जाने वाले काबडियों की सूची सभी जिलों के साथ साजा करें आकिस्मिक समय पर इससे काफी मदद मिल सकती है उन्होंने कहा कि सुरक्षा और भीड नेंतरड बड़ी चुनोती है इसलिए बिशेज ध्यान देने की अवस्यक्ता है गड़बाल आयोक्त ने कहा कि काबड की उचाई अधिक से अधिक साथ फिट होनी चाहिए ताकि यात्रा में परिशानी ना हो खड़ी इससे उची काबड पर रोक रहेगी इसके अलावा दुकानों में कोई भी आइसी चीज की व formidable होनी चाहिए जिसे हतियार के रूप में इस्तमाल किया चाहता है खंजर जैसे हतियार अपर धारदार जैसे हतियार अपर इन पर पूरी तरीके से बैन कर दिया है मेला में इसकी बिक्री नहीं होगी अगर कोई ऐसा करता हुआ बेशता हुआ पाया जाता है तो उसके खिलाब सक्त कारवाई की जाएगी काबडियों के लिए पहचान पत्र लाना जरूरी होगा जिला अधिकारी हरदवार बिने संकर पाणने ने बताये कि 14 जुराई से 27 जुराई तक काबड मिला चलेगा उन्होंने कहा कि इस साल काबडियों की संख्या 4 करोड से भी अधिक हो सकती है SSP हरीदी द्वार डाक्टर योगेंदर सिंग रावत ने कहा कि यात्रा पर आने वाले काबड अपने साथ कोई ना कोई पहचान पत्र अवस्य लेकर चले रोड साइड से भी सभी दुकांदार अपनी असली आईडी जरूर रखें आपको बता दे चले कि जुगार वाहनों पर रहेगी रोक बिना नंबर पलेट की गारी पर रोक रहेगी वैठक में डीम बिने अउक्स संकर पांडी ने कहा कि काबड यात्रा के दौरान पिरोक किये जाने वाले जुगार वाहनों से जिस पर नंबर पलेट नहीं होगी बिचार पिरमर्स किया गया है बैठक में पहुंचे हरिद्वार सांसत डाक्टर रमेश पोख रियाल निशंक ने कुछ देर के लिए बैठक में पिरती भाग किया उन्होंने कावड यात्रा की सफलता के लिए सुफ कामनाएं दी हैं तो वक्तों ये नियम कुछ बनाएगा है कावड यात्रा 2022 को लेकर आए खंजर और जुगार वाहनों पर रोक रहेगी साथ फिर से उची कावड बनायने पर भी पूरी तरीके से पिर्तिबंद कर दिया गया है तो सरकार का ये फैसला आपको कैसा लागा कमेंट्स करके जरूर बताए और अगर आप सिप के भगता है तो इस यूटूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें वीडियो को लाइक और शेर करना ना बुले और साथ साथ ये भी बताए कि आप इस साल कहां से कहां की कावड यात्रा करने बाले हैं जिसको सभी सुर्धान को इसकी जानकारी हो सके तो आप मिलते हैं नेश टुडियो में नहीं जानकारी साथ तब तक के लिए टेक केर एंड गुडवाई